नमस्कार सच श्री अकाल आज हम आए हैं स्पेस ट्राइस्टार सेक्टर 92 न्यू बुलगाव। स्पेस ट्राइस्टार एक हाइस्टिर रिटेल कमर्शल है और इसमें आप सेल्फ यूज और प्रीलीज किसी भी तरह की आप इसमें शॉप्स रिटेल या फूड कोट या ओफिस स्पेस इसमें ले सकते हैं और इसके अंदर आपकी इंवेस्ट्मेंट लगबग 22 लाग से शिरू होती है और यह दो कॉइंट छे साथ एकर का प्रजेक्ट है इसके आज पास पूरा रेजिनेशन हब है और अपकमिंग प्रजेक्ट भी यह आने वा प्रजेक्ट है जो कि आपके बजट के मुताबिक आपको यह एक अच्छा ऑप्शन देगा हम हैं आई एम टी है गुलगांग रोड पे यह रेजेंशन सुसाइटी के बाद कि यह अब हम लोग पहुंच चुके हैं तो स्पेस टाइस्टार हाई स्ट्रीट रिटेल पे और क आपको दिखाए रिटेल पे यह मैं आपको दिखा पा रहा हूं कि यहां शॉप्स का पोजेशन दिया जा रहा है रेडी दू मोव इन शॉप्स और ओफिस पेस हैं यहां पर और इसका ओसी भी आ चुका है और इसके सामने यह सिग्णेच्रल ग्लोबल सुप्रेविया की स्वाइटी है और इसके साथ यह स्पोर्स एक्रेट भी करीब पचास हजार से ज्यादा फैमिली यहां रह रही हैं अब आपको दिखाने जा रहे हैं जोटी आप दो अब जाली है और उब है है अब जोटी यह जाली है और यह जोटी है रहा हैं यह कोई को अब जारे आएं आपके दिया रहे हैं तो इंदर वार बोज़े को चनाना होगा में दो करते हैं कैजरी पॉटेशन भी आदाएगा यह है रांग लोल का कॉरीडोर यहां पर एक्सिमेटर इसाउन के दाज़के हैं लिफ यह इसाउन की दाज़की है हमें बदब आज़की है इसकी इसे लिफ और एक्टिविटी किये गए लुट है यह दो बहुत है रही थोग पॉर्टो तरीका है कि अधिये दिनी अधिया पास्राट इस निटो पॉर्टो थोगे अधिये वेश्टोप आएगेए और यहां फर्स प्रोंपे इस शॉप्स को जिने पोजेशन मिल चुका है वो अपने ब्रैंड फोल यहां लाने के लिए काम कर रहे हैं इस शॉप्सा इस्ता है जो आपको दिनार जारेंगे यहां पर यहां पर देख सकते हैं कि किसी अच्छा तरीके से यहां यहां शॉप्स लेकर आपको फोसी का वेट नहीं करना या पोजेशन का वेट नहीं करना सीज़ा आप प्रोफली प्रचेस करें आपने रजिस्ते करवाएं और अपना शोरूम अपना ओफिस या अपनी शॉप्स आप यहां ओपन कर सकते हैं हम अब इस भाइश्ट्री रिटेल मार्किट के पच्छ क्लोर पे हैं और यहां पे जिन लोगों ने पोजेशन लेली आएं वो अपना काम खुल कर सकते हैं जैसे असका में आप बुखान देख पा रहे हैं यहां और अप्तिकल स्टोर खुला जा रहा है और इसका भी सिलिशिंग का काम और स्टार्ड कर चुके हैं और इस पोजेशन लेके अपना काम स्टार्ड कर रहे हैं यहां चोटी और बड़ी हर साइस की दुपाने अभी कुछ फ्रेश इंवेंट्री और कुछ रिसेल में अवेलेबल हैं जो कि आप इसमें ले सकते हैं यह शियर्म की प्लॉट है कि आपकी यहां हमके खाले याक्तों कि यह कुछ ने में लिए है और इस शॉक में भी काम शुद होने बाला है जो इस प्रेश किया है और यहां के अंदर भी यहां की आवर काम करवा रहे हैं वह थी अच्छी करिके से इसका ड्राइक कर्सेक्शन पार्टिशन तर्यार किया जा रहा है हम अब खड़े हैं इस मार्किट के सेकंड फ्लॉर पर यह आप देख रहे हैं कि यहां पर दुकानों के शीशे और फर्श की सफाई का काम हो रहा है ताकि यहां पर नए शुरूम खोले जा सकें और यह साथ में यहां सेकंड फ्लॉर पर यह फूड कोर्ट तयार हो रहा है फूड कोर्ट का यह हॉल तयार हो चुका है सिर्फ इसके अंदर बिल्डर की तरफ से इसी पोजेशन में दिया जाएगा और जो ब्रैंड इसे लीस पे ले रहा है इंटरनल वर्क यह सारा उसी को कराना पड़ेगा यह मैं आपको दिखा पा रहा हूं इसके अलावा थर्ड फ्लोर और फॉर्ट फ्लोर पे मल्टिप्लैक्स हैं यह एलिवेटर एक्सिलेटर यहां तयार किये जा चुके हैं मेरे ख्याल से इसमें अब कोई कमी नहीं रह गई कि इसका पोजेशन ना लिया जाए हम आप खड़े हैं फिफ्ट फ्लोर पे फिफ्ट शिक्स एंड सेंफ फ्लोर ऑफिस स्पेस है और इसमें यह ऑफिस पार्टिशन करके बनाया जारही है और पोजेशन के रेडी है आउटर वर्ट यह करके दिया जा रहा है और इंटरनल वर्ट हो है जो भी कंपनी या फर्ट इसे लीज़ के लेगी इंटरनल वर्ट उस्तितर से किया जाएगा और यह प्रॉपर ऑफिस के सुनाया जाए है यह जो कि मैं आपको भी निखापा रहा हूं अब देखने हैं कि हर जगा पूरी तैयारी कर ली गई है अपने ओफिस सेटप लगाने के लिए हम खड़े हैं इस प्रोजेक्ट के टॉप फ्लोर पर यह एक ऑफिस स्पेस है और यहां से कि हम आपको इस फ्लोर पर इसलिए लाए हैं क्योंकि आज-पास के प्रोजेक्ट का आपको व्यू दिखा पाएं जो कि नीचे से निखाए जासकता था यह अब देख पा रहे हैं साथ मिंटर रोड एक्टिव है और इसके साथ सिग्रेचर्व गोबल सुप्रेविया की यह सुसाइटी यह मार्क्ड है और इसका ड्रॉ सुसाइटीज है जो आप देख पा रहे हैं और यह ओफिस पेस विंटर की तरफ से प्यार की करदी जा चुकी है अब इसे लीच्ट पे ले रहे होनी कंपनी अपने तरीके से इंटर्वनर बद करवा के मोडिफाई दाएगी और जो आप यह खाली जमीन देख रहे हैं यह फ्यूचर डिवल्प्रेंट है यहां लो राइज रेजनेशनल आएंगे निवेश्ट को चर्तावनी दी जाती है कि आप बिना रियोस्टेट एक्सपर्ट की गाइडेंस के कोई भी कमर्शल या राइजनेशनल प्रॉपर्टी में निवेश्ट ना करें और आप किसी भी रियोस्टेट एक्सपर्ट को हायर करते हैं तो क्रिपयार यह बात पहले ज या व्या किसी और प्रॉपरटी के लिए वख ऑफ पूपरटी को दिर्न पर चलाने के लिए लि या उससे रिसल जा लिकृटर कहँते के लिए क्या वह आपसाइटत हुर हैं यह सुनेश्चत कर लें तब हैं किसी भी औरलिख्ट एक्सपर्ट को हायर करें अगर आपको हमा प्रोडी लेने में किसी की सायता करना चाहते हैं तो प्लीज आप इस वीडियो को शेयर करें और हमें ऐसे वीडियो बनाने के लिए मोटिवेट करने के लिए प्लीज आप हमारा ये चनल जरू सब्सक्राइब करें धन्यावाद